दोस्तों, अगर आप एक CSC VLE हैं, कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हैं और आप सभी CSC Digipay चलाते हैं या AEPS किसी भी कंपनी का यूज़ करते हैं, तो ऐसे में आप सभी के लिए बड़ी अपडेट निकल के आ चुकी है। digipay AEPS error code का कंप्लीट जानकारी आप सभी को होना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। अगर आप एक VLE हैं, कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हैं और आप सभी AEPS के माध्यम से कैश निकासी करते हैं या मिनी स्टेटमेंट चेक करते हैं या बैलेंस इंक्वायरी करते हैं, तो ऐसे में आप सभी को पता होना चाहिए कि एरर कोड नंबर का क्या-क्या मतलब होता है और इसका सल्यूशन क्या है, ताकि आप अपने कस्टमर को आसानी से बता सकें कि उसके आधार से क्या समस्याएँ हैं और किस प्रकार से वो अपने आधार की समस्याओं को सॉल्व कर सकता है, क्या टेक्निकल इशू है या फिर NPCI में प्रॉब्लम है या फिर आधार का सर्वर डाउन है या XYZ जितने भी प्रकार के आप सभी को एरर कोड देखने को मिलता है। जैसे कि आपने जब भी आप कभी किसी का कैश विड्रॉल करते होंगे तो आपको eight nine thirty forty five fifty one fifty two sixty five या फिर U three U I U W W I Y इस प्रकार से आपको एरर कोड देखने को मिलता होगा, जो कि ये शॉर्ट कट में आप सभी को दिखा जाता है। अब ऐसे में बहुत ऐसे बहुत ऐसे कम VLE हैं जो कि बहुत ज़्यादा पुराने हैं, उनको तो खैर इसके बारे में पता चल चुका है, लेकिन कुछ नए VLE हैं जिनको इसके बारे में कोई भी जानकारी नहीं होती है। तो ऐसे में अगर आप एक VLE हैं तो आप सभी को जानना बेहद ज़्यादा ज़रूरी है कि अगर आप ट्रांजैक्शन करते हैं, AEPS से कैश निकासी करते हैं, चाहे वो digipay चलाते हों या फिर कोई भी XYZ AEPS company को आप यूज कर रहे हो, तो उसमें कभी ना कहीं आपको ज़रूर एरर कोड देखने को मिलता है। और उस एरर कोड का मतलब क्या होता है और उसका सोल्यूशन क्या है, इसके विषय में आपको जानना बेहद ज़्यादा ज़रूरी है। तो अगर आप एक VLE है तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना। आज की इस वीडियो में हम एरर कोड जानेंगे और एरर कोड के मतलब को भी जानेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले ऐसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, ताकि इसी प्रकार की आप लोग लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आप लोग सबसे पहले देख पाएँ। अगर आप लोग की मन की इच्छा ये है कि ये पोस्ट कहाँ से मिलेगा, तो आप सभी को हमारे टेलीग्राम चैनल पर ये पोस्ट मिल जाएगा। आप लोग जो है हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ आप ज्वाइन के जाओगे तो यहाँ पर आपको ये पोस्ट देखने को मिल जाएगा। आप इसको प्रिंट करके अपने पास रख भी सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आगे और आपको दिखाते हैं एरर कोड और एरर कोड का मतलब, ठीक है। तो जैसे कि आप देख पाएंगे लिखा हुआ है एरर कोड, एरर डिस्क्रिप्शन और एक्शन टू बी टेकन, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम जानेंगे जीरो एरर कोड। देखिए अगर यहाँ पे जीरो दिखाता है आपको तो इसका मतलब है कि आपका जो ट्रांजैक्शन है वो अप्रूव हो चुका है, कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे देखेंगे सक्सेसफुल ट्रांजैक्शन हो चुका है, ठीक है। और अगर आप किसी व्यक्ति का कैश विड्रॉल कर रहे हैं और उस केस में अगर आपके पास एरर कोड एट दिखाई देता है तो उसमें देख सकते हैं लिखा हुआ है कि इशू अनअवेलेबल, ठीक है, यानी कि आपको जो दोबारा से ट्राई करना है। और अगर आपको एरर कोड नाइन दिखाई देता है तो इसमें रिक्वेस्ट इन प्रोग्रेस है, यानी कि आपने कस्टमर का फिंगर लगाया तो वो जो है अंडर प्रोसेस में जा चुका है, रिक्वेस्ट प्रोग्रेस में जा चुका है, तो आप लोग उसका स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पे बहुत से लोगों को एरर आता है तीस, ठीक है, एरर कोड तीस, तो इसका मतलब ये है फॉर्मेट एरर, यानी कि आपने कई बार देखा होगा कि आपके सिस्टम में कई बार टाइम डेट सही नहीं होता है या फिर कुछ ऐसी चीज़ें आ जाती हैं जिससे कि AEPS काम नहीं करता है, तो वहाँ पर आपको इस प्रकार से एरर देखने को मिलेगा, एरर कोड 30। तो यहाँ पे आपको अपने उस डिवाइस को क्लीन करना है और दोबारा से ट्राई करना है, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पर आपको एरर कोड देखने को मिलता है 45, जिसमें कि दिखा रहा है कि अकाउंट क्लोज, ठीक है। अगर आपको एरर कोड 45 देखने को मिलता है तो अकाउंट क्लोज है। ऐसे में आप कस्टमर को बता सकते हैं कि उसका जो अकाउंट है वो क्लोज हो चुका है। ऐसे में कस्टमर को अपना आधार कार्ड, पैन कार्ड और बैंक पासबुक लेके उसको बैंक में जाना पड़ेगा, ठीक है। और इसके बाद अगर आपको एरर कोड देखने को मिलता है 51, तो इसका मतलब है नॉन सफिशिएंट फंड, यानी कि उसके अकाउंट्स में पैसे नहीं है, तो आप सभी को पता ही होगा। और यहाँ पे एक और एरर कोड लगभग सभी को पता होता है, बावन नंबर एरर कोड आता है, जिसमें कि नो चेक अकाउंट। इसका मतलब ये है कि जो कस्टमर आपके पास कैश विड्रॉल करवाने आया है या मिनिस्ट्री में निकलवाने आया है, उसके बैंक में आधार लिंक नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ आप उसको बता सकते हैं, जिससे कि कस्टमर आसानी से अपने बैंक में जाके आधार को लिंक करवा सकता है। और साथ साथ अगर आपको एरर कोड देखने को मिलता है 65, तो इसका मतलब यहाँ पे देख सकते हैं एक्सीड विड्रॉल रिक्वेस्ट, यानी कि यहाँ पे देख पाएंगे कि इसने जो है कहीं ना कहीं से आज पूरे दिन में कहीं ना कहीं जाकर कैश विड्रॉल किया है, जिसके कारणवश आप यहाँ पे कैश विड्रॉल नहीं कर सकते हैं, इसकी लिमिट क्रॉस हो गई, यानी कि आप आधार AEPS के थ्रू दिन में सिर्फ एक बार ही एक जो है कैश विड्रॉल कर सकते हैं और महीने में 5 बार निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर है, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा प्लीज़ ट्राई टुमारो, यानी कि आपको जो है अगले दिन उसको ट्राई करना है, आपको कस्टमर को बता देना है, ठीक है। इसके बाद अगर आपको एरर कोड देखने को मिलता है 68, तो इसका मतलब है रिस्पॉन्स रिसीव्ड टू लेट, यानी कि आप अगर कस्टमर का फिंगर लगाए कैश विड्रॉल कर रहे हैं और ऐसे में आपको 68 एरर देखने को मिलता है, इसका मतलब ये है कि जो NPCI का सर्वर है वहाँ से AEPS को कोई भी प्रॉपर तरीके से रिस्पॉन्स नहीं मिल पा रहा है, तो ऐसे में जो है आप दोबारा से ट्राई करें, ठीक है। और इसके बाद अगर आपको एरर कोड देखने को मिलता है 91, तो यहाँ पर इस पाएंगे इसका जो मतलब है वो है यूजर इनपोरेटिव, ठीक है। इसका मतलब है कि आपको दोबारा से ट्राई करना है, ठीक है। 10-5 मिनट का दोबारा से आप ट्राई कर सकते हैं। इसके बाद अगर आपको एरर कोड देखने को मिलता है 94, यहाँ पे देख सकते हैं एरर कोड 94 अगर देखने को मिलता है तो यहाँ पर डुप्लीकेट ट्रांजैक्शन हो जाता है, जिसमें कि आप लोग जो है थोड़ी देर के बाद पुनः ट्राई करें। कई बार क्या होता है कि आप लोग जल्दीबाजी में फिंगर लगाकर उसका कैश विड्रॉल करने की कोशिश करते हैं, एक बार नहीं हुआ दोबारा तुरंत ही लगा दिए, तो ऐसे में पहले वाला भी प्रोग्रेस में रहता है और दूसरा वाला भी कर देते हैं, दोनों कई बार दोनों कैंसिल भी होता है और कई बार दोनों में से कोई एक जो है सक्सेस होता है और एक कैंसिल होता है, ठीक है। तो ऐसे में आपको पुनः ट्राई करना है, ठीक है। इसके बाद अगर आपको एरर कोड देखने को मिलता है 98, ठीक है, अगर 98 एरर कोड है तो इसका मतलब है कि जो लिमिट है यहाँ पर सकते हैं एक्सीज केस लिमिट आपको दिखाएगा, तो यहाँ बताया गया इसका मतलब कि please wait for some time and do the transaction, यानी कि आपको जो है थोड़ी देर के बाद पुनः जो है ट्रांजैक्शन करना है, लगभग आधा घंटे के बाद, तुरंत तुरंत आपको नहीं करना है, ठीक है। और अगर आपको एरर कोड दिखाई देता है 99, तो यहाँ पे काफ़ी लोगों ने देखा होगा कि आपको digipay में 99 की एरर देखने को मिलता है, तो यहाँ पे डिक्लाइन साफ साफ आपको देखने को मिलता है। डिक्लाइन का मतलब यहाँ पर बोला है प्लीज़ चेक ट्रांजैक्शन लिमिट, यानी कि उसकी ट्रांजैक्शन लिमिट को आपको चेक करनी होगी, ठीक है। और यहाँ पर अगर आपको एरर कोड देखने को मिलता है यू थ्री, ठीक है, एरर कोड अगर आपको दिखता है यू थ्री तो इसका मतलब है कि उसका बायोमेट्रिक जो है वो मैच नहीं कर रहा है, इसीलिए ट्रांजैक्शन उसका डिक्लाइन हो जा रहा है। अगर आपको एरर कोड देखने को मिलता है यू आई, तो यू आई में आपने कई बार देखा होगा कि जो कस्टमर्स आते हैं उनकी फिंगर्स काफ़ी ज़्यादा सूखे होते हैं, ठीक है, ड्राई होता है। तो ऐसे में जब आप फिंगर उंगर लगवाते होंगे तो वहाँ पे टाइम आउट हो जाता है, ठीक है, U U I D I time out, ठीक है, जैसे कि आपने देखा होगा U I D I time out लिखा होता है। तो आपको अपने बायोमेट्रिक को अच्छे से क्लीन करना है और कस्टमर का अगर फिंगर नहीं लग रहा है, इस प्रकार से U I D time out आ रहा है, तो आपको कस्टमर का पानी से हाथ को थोड़ा सा धुला लेना है और फिर कपड़े से पुछवा कर फिर लगवाना है, तो तुरंत उसका फिंगर लग जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट आता है यू डब्ल्यू एरर। काफ़ी लोगों को आता है यू डब्ल्यू एरर, तो इसमें देखेंगे कि यू डब्ल्यू का मतलब है ट्रांजैक्शन अमाउंट एक्सीड, ठीक है। तो यहाँ पे बता रहा है कि स्क्रीन एंड ट्राई अगेन, यानी कि आपको फिर दोबारा से एक बार ट्राई करना है। और हाँ, अभी एक रूल और लागू हुआ है कि आप जैसे मान लो किसी भी व्यक्ति का कैश विड्रॉल कर रहे हैं, जैसे कि एक हज़ार दस रुपये या दो हज़ार बीस रुपये, ऐसे आपको नहीं निकालने हैं, सीधे सीधे एक हज़ार या पंद्रह सौ या फिर ग्यारह सौ या फिर दो हज़ार ऐसे निकालोगे तभी आप जो है कैश विड्रॉल कर पाओगे, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट जो है कोड आपको देखने मिलता है डब्ल्यू आई. डब्ल्यू आई का मतलब होता है invalid M C tag under Meta, ठीक है, यानी कि जिस व्यक्ति का आप फिंगर लगवा रहे हैं उसका फिंगर आधार के रिकॉर्ड के अनुसार मैच नहीं कर रहा है, तो ऐसे में आप जो है उसका फिंगर लगाकर दोबारा से ट्राई करवा लीजिएगा। कई बार इस केसेस में होता है, ज़्यादातर गांव में ये होता है, जो गांव में जो बुजुर्ग लोग होते हैं उनके फिंगर्स कई बार नहीं आते हैं, ठीक है। तो अगर बार बार आप ट्राई करते हैं तब भी नहीं आता, तो उनको फिर अपने बायोमेट्रिक को अपडेट करवाने की आवश्यकता होती है। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट है फिर से डब्ल्यू आई का एरर अगर आपको देखने को मिल रहा है तो यहाँ पे आधार कैंसिल हो सकता है, जहाँ पर आपको दोबारा से ट्राई करना पड़ेगा, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पे जो लास्ट कोड आता है वो आता है वाई वाला। कई बार आपने देखा होगा कि एरर वाई, अब वाई क्या है तो यहाँ पर देख सकते हैं बताया गया no connection with N P C I, यानी कि आप जिस समय में ट्रांजैक्शन कर रहे हैं तो हो सकता है कि उस समय NPCI का सर्वर डाउन हो या हो सकता है कि आपके बायोमेट्रिक में कोई प्रॉब्लम हो, तो इसका भी सोल्यूशन बताया गया है। प्लीज़ चेक ट्रांजैक्शन लिमिट, यानी कि उस व्यक्ति के ट्रांजैक्शन लिमिट को चेक करना है। Open Morpho APK on your mobile and click on refresh, please try again. Aadhaar status market cancel connectivity issue, यानी कि आधार का भी इशू हो सकता है। तो कई सारी समस्याओं का अगर आपको सामना करना पड़ता है तो इसका मतलब हो सकता है कि NPCI का सर्वे भी डाउन हो, तो आपको थोड़ी देर पुनः ट्राई करना है। अगर आपका बायोमेट्रिक का प्रॉब्लम होगा तो फिर आपको अपने बायोमेट्रिक ड्राइवर्स को अपडेट करना पड़ेगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि इस एरर कोड के बारे में मैंने आपको अच्छे से जानकारी दी होगी और इसके बारे में भी आपको अच्छे से बताया है। बाकी अगर आपको ये वाला पोस्ट चाहिए, ये वाला इमेज चाहिए तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे ये मिल जाएगा, यहाँ पे हमने डाल दिया है। आप लोग फटाफट हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, ठीक है। और अगर आपको तनिक भी वीडियो हेल्पफुल लगी है तो फटाफट वीडियो को लाइक करके जाओ और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि इसी प्रकार की लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आप लोग सबसे पहले देख पाएँ। धन्यवाद।